So hey guys this is WarriorHighRider welcome back to my new video. तो आज आपके सामने खड़ी है अपनी यामा की R3 2024 model blue colour BS6 engine के साथ। ठीक है, अब ये जो अपनी बाइक है ये 300 सीसी की सेगमेंट में बाइक में आती है। ठीक है 321 सीसी की ये बाइक आती है अपनी। चलो आज बात करेंगे हम इसकी स्पेसिफिकेशन के बारे में, समय ना लेते हुए चलिए शुरू करते हैं। फ्रंट में आपको देखने को मिल जाता है ट्रांसपेरेंट वाइजर, काफ़ी वाइड वाइजर मिल जाता है यहाँ पर आपको। कि जो अपनी बाइक है आर थ्री की फेसिंग जो अपनी दे रखी है इसके अंदर, जो आर वन से इंस्पायर्ड होकर इसका न्यू फेस दिया गया है। ठीक है, नीचे की तरफ आपको देखने को मिलेगी ड्यूल एलईडी हेडलाइट जो एएचओ सिस्टम के साथ आती है। ठीक है, साथ में हमें सेंटर में आपको देखने को मिलेगा एयर इनटेक के लिए, जो कि इंजन को ठंडा करने के लिए हेल्प करता है। ठीक है, अब बात करते हैं हम इसके नीचे की तरफ। तो नीचे की तरफ हमें यामा बैजिंग के साथ ग्लोज ब्लू कलर का फ्रंट का मडगार्ड देखने को मिल जाता है, जो कि फाइबर और प्लास्टिक के मिक्सअप में बना हुआ है, काफी मजबूत है। ठीक है गाइस, अब बात करते हैं हम इसके टायर की, जो जो कि एक सौ दस सत्तर आर सत्रह एम का आपको ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाता है। ठीक है, जो कि रोड पे काफी ग्रिप बनाता है और अपने लीन करने में आपकी हेल्प करता है। ठीक है, अब बात करते हैं इसके अलॉयज की। आपको ब्लूइश कलर में आपको यहाँ पर अलॉय देखने को मिल जाएंगे 17 इंच के, फ्रंट के भी और बैक के भी। अब बात करते हैं हम इसके फ्रंट के सस्पेंशन की, जो हमें अपसाइड डाउन फॉक देखने को फ्रंट के विद ड्यूल रिफ्लेक्टर लाइट के साथ आपको फ्रंट सस्पेंशन आपको देखने को मिल जाते हैं। बात करते हैं हम इसके फ्रंट के ब्रेक की, जो आता है hydraulic single disc two two ninety eight M M की इसकी फ्रंट की डिस्क देखने को मिल जाती है विद एबीएस ब्रेकिंग के साथ। ठीक, अब आ जाते हैं हम इसके राइट साइड में। तो राइट साइड में आपको आर थ्री की स्टिकरिंग देखने को मिल जाती है, ठीक है, और फेयरिंग देखने को मिल जाती है। जो राइट साइड में पैनल है और उसमें इंडिकेटर जो आपको देखने को मिलते हैं, फुली एलईडी इंडिकेटर इसमें आपको देखने को मिलते हैं विद हजार्ड लाइट के साथ। ठीक है गाइस, और आप नीचे की तरफ देख सकते हो बाकी फेयरिंग इसकी फुल फाइबर की फेयरिंग दे रखी है, लेकिन हार्ड फाइबर दे रखी है। ठीक है, अब बात करते हैं हम इसके इंजन की। 321 सीसी का हमें इंजन देखने को मिल जाता है, four stroke two cylinder liquid cool D O S C four valve के साथ, जो प्रोड्यूस करता है forty two P S power with ten thousand seven fifty R P M के साथ। नीचे की तरफ आपको हॉल देखने को मिल रहा होगा, इसमें ड्यूल हॉल मिल जाते हैं, जिसमें से इंजन की हीट यहाँ से बाहर आती है। आर वन फाइव में भी आता था, आर थ्री में भी है। ठीक है, साथ में यहाँ पर आपको डिजाइन मिल रहा होगा देखने को ग्रे कलर के इसमें। ठीक है, अब बात करते हैं हम इसके ब्रेक लीवर की, जो कि आपको क्रोमिक कलर में आपको देखने को मिल जाता है। स्टील एंड स्टील का आपका क्रोम कलर का आपका ब्रेक लीवर यहाँ पर देखने को मिल जाता है पीछे वाला। साथ में ही हमें फोल्डेबल यहाँ पर फुटरेस्ट मिल जाते हैं क्रोम कलर में, स्टेनलेस स्टील के, जो राइडर और पिलियन राइडर दोनों के फोल्डेबल फुटरेस्ट यहाँ पर देखने को हमें मिल जाते हैं। अब बात करते हैं हम इसके पीछे के एग्जॉस्ट की, जो आपको जो आपको ट्रायंगल शेप में ब्लैक और सिल्वर कलर में देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं हम इसके रियर के डिस्क, जो कि आपको हाइड्रोलिक सिंगल डिस्क देखने को मिलती है, जिसका साइज टू ट्वेंटी एम एम का है। अब बात करते हैं हम इसके टायर की, जो इसका टायर साइज पीछे का आता है एक सौ चालीस सत्तर आर सत्रह एम का इसका पीछे का टायर देखने को आपको मिल जाता है, ट्यूबलेस टायर के साथ आता है। साथ में मिशलिन के आपको इसमें टायर देखने को मिल जाते हैं, साइज मैंने आपको पहले बता ही दिया है। और आपको व्हील देखने को मिल जाता है इसमें ब्लू कलर का जो रियर व्हील है। ठीक है, एक नेगेटिव पॉइंट मुझे ये लगा, पीछे के टायर के ऊपर आपको मडगार्ड देखने को नहीं मिलता, जिससे आपके ऊपर छींटे वगैरह जा सकती है। ब्लैक एंड व्हाइट कलर में आपको रियर अपना जो ब्रेक है उसके अपना ऑयल कैप मिल जाती है, इसमें अंदर अपना ब्रेक ऑयल रहता है, ठीक है साथ में आपको एग्जॉस्ट के साथ में यहाँ पर एग्जॉस्ट गार्ड भी दे रखा है, ताकि पैर वगैरह आपका रियर पिलियन राइडर का ना जले, ठीक है। और जो इसकी डिस्क है वो काफी अपनी ब्रॉड दे दे दी गई है विद एबीएस ब्रेकिंग सिस्टम के साथ, ठीक है। जो रियर ब्रेक है वो भी आपको एबीएस के साथ आता है। अब बात करते हैं इसके रियर के शॉकर की। जो इसका रियर का शॉकर आता है मोनोशॉक सस्पेंशन के साथ आता है, ठीक है, उसको स्विंग आर्म भी आप कह सकते हो। टू थ्री टाइप में आप अपने हाइट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर आपको कवर भी दे दिया गया है हाइड करते हो ताकि शॉकर वगैरह ना दिखे या शॉक या फिर मोनो शॉकर पे अपना मिट्टी वगैरह जाने से खराब जल्दी हो सकता है। अब आ जाते हैं हम इसके पीछे की तरफ। इसके एरो शेप में रेड कलर की हमें यामा बैजिंग के साथ एलईडी टेल लाइट मिल जाती है देखने को। साथ में हमें व्हाइट कलर में आपको इंडिकेटर देखने को मिल रहे होंगे, लेकिन इसके अंदर आपको येलो लाइट जलेगी, ठीक है। और रिफ्लेक्टर लाइट भी आपको देखने को मिल जाती है। बाइक की जो प्रोफाइल है आपकी पीछे से देख सकते हो आप, कितनी वाइट टायर लग रहा है, ठीक है। जब आप चलाओगे तो पीछे जो बंदे देखेंगे काफ़ी उनको सेक्सी लगेगी बाइक अपनी। अब बात करते हैं इसके लेफ्ट साइड के प्रोफाइल के बारे में, जहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है मैट ब्लैक कलर का चैन कवर, ठीक है। और यहाँ पर आपको मिल रहा है चैन पॉकेट देखने को विद चैन, आपको कितनी प्यारी लग रही है देखने में। और फुटरेस्ट स्टील स्टील यहाँ पर भी दिए गए हैं, फ्रंट के भी और रियर राइडर के भी, ठीक है। अब बात करते हैं हम इसकी गियर्स की, जो इसमें आई सिक्स गियर आपको देखने को मिलते हैं, फर्स्ट डाउन है, बाकी फाइव अप है। और और इसमें आपको सिंगल स्टैंड साइड स्टैंड देखने को मिलता है, ठीक है। ब्लैक कलर का आपको साइड स्टैंड देखने को मिलता है। और लेफ्ट साइड की भी फेयरिंग में आपको आर थ्री की स्टिकरिंग मिल जाती है। अब बात करते हैं इसकी गियर लीवर की, जो जो स्टील है स्टील का आपको देखने को मिलता है, ठीक है। सिक्स गियर्स में आते हैं, मैंने आपको बता दिया है। और स्लीपर क्लच भी इसके अंदर फंक्शन हैगा। अब बात करते हैं इसके ग्राउंड क्लियरेंस की, जो इसके ग्राउंड क्लियरेंस आता है वन सिक्सटी एम एम का इसका ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। लेकिन भाई इंडियन रोड्स पे लग सकती है, आपको काफ़ी देख के आप चलाना पड़ेगा। फ्रंट में आप देख सकते हो। अब बात करते हैं इसके कूलेंट की, जो इसका कूलेंट है वो काफ़ी बड़ा दे दिया गया है ताकि इंजन को ठंडा कर सके। आप इसके एग्जॉस्ट पाइप भी देख सकते हो, ड्यूल को सिंगल पाइप में कन्वर्ट कर रखा है, ठीक है गाइस। साथ में आपको ड्यूल रिफ्लेक्टर लाइट भी देखने को मिल जाती है राइट एंड लेफ्ट में। अब बात करते हैं इसके हैंडलिंग की, जो इसका हैंडल है वो आर वन एम से इंस्पायर्ड होकर इसके अंदर हैंडल बार दिया गया है एल्यूमिनियम क्राउन का, ठीक है गाइस। और इस पर आपको देखने को मिल जाते हैं लेफ्ट साइड में स्विचेस अपने हेडलाइट के, और पास बटन दिया जाता है, इंडिकेटर के स्विच मिल जाते हैं, मीटर के स्विच देखने को मिल जाते हैं, और आपको लेफ्ट साइड में आपको पास के बटन भी देखने को मिल जाते हैं। अब बात करते हैं हम इसके मीटर की, जो उसका मीटर है वो फुली एलसीडी का मीटर आपको देखने को मिलता है, जिसके अंदर आपको speedometer, odometer, trip meter, tachometer, gear position indicator, fuel level आपको देखने को मिल जाता है। बस इसमें नेगेटिव पॉइंट हमको ये लगा भाई, इसमें ना आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं दे रखी, वो इस कंपनी ने मिस कर दिया। Twelve volt seven zero A H की हमें बैटरी देखने को मिल जाती है इस बाइक। अब बात करते हैं हम इसके राइट साइड में। राइट साइड में आपको ग्रिप देखने को मिल जाती है, एक्सीलेटर ग्रिप, ठीक है, और स्टार्ट ऑफ स्विच, यहाँ पर आपको इग्निशन देखने को मिल जाता है, और आपको हैजार्ड लाइट का भी ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाता है, स्विच और सेल्फ भी यहीं पर आपको देखने को मिल जाता है। एल्यूमिनियम मेटल में आपको ये अपना फ्रंट के ब्रेक मिल जाते हैं और अपना क्लच का लीवर देखने को मिल जाता है, ठीक है गाइस। अब बात करते हैं हम इसके टैंक की, जो इसका टैंक आता है फोर्टीन लीटर का आपको टैंक देखने को मिल जाता है, ब्लूइश कलर का मेटल का इसका टैंक आता है। फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम भी आपको देखने को इसके अंदर मिल जाता है। साथ में आपको ब्लैक कलर की सीट मिल जाती है, ड्यूल सीट, जो पिलियन राइडर की भी और राइडर की भी काफ़ी कंफर्ट है और काफ़ी कुशनिंग है भाई, मैंने दबा के देख लिया, ठीक है गाइस। लॉन्ग राइड वगैरह आप आराम से इसमें जा सकते हो। और जो और जो इसकी सीट हाइट आती है वो सेवन एटी एम एम की इसकी सीट हाइट आपको मिल जाती है। लॉन्ग शॉर्ट राइडर आराम से इसको राइड कर सकते हैं। ठीक है गाइस, बात करते हैं हम इस बाइक के वेट की। जो इस बाइक का वेट है वो आपको 169 केजी देखने को मिल जाता है, 170 ही लगा लो गाइस। अब बात करते हैं इस बाइक के प्राइस की। जो इस बाइक का प्राइस आपको दिल्ली में एक्स शोरूम देखने को मिलता है वो पड़ता है आपका 4.65 लाख रुपीज़ का, और इसका ऑन रोड प्राइस दिल्ली में आपको पड़ता है five lakh eighteen thousand five hundred ninety nine rupees का। ये थी मेरी एक छोटी सी informative video Yamaha R3 2024 के ऊपर। होप सो ये मेरी वीडियो आप सबको इन्फॉर्मेटिव लगी हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर कर दे, लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे और हमें मोटिवेट करें और भी बाइक्स की वीडियो बनाने के लिए। ठीक है गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और बाइक के साथ। Till take care, bye bye, रब रखा।